हेलो स्टूडेंट्स, अब हम चल माध्य द्वारा ऋतुनिष्ठ विचरण निकालते हैं। तो सीजनल वेरिएशन को निकालने का जो दूसरा तरीका है वो है चल माध्य द्वारा ऋतुनिष्ठ विचरण। तो इसमें क्या है, आपने देखना यहाँ पे सूचकांक शब्द नहीं लगा हुआ। पहले हमने क्या किया था, ऋतुनिष्ठ जो है विचरण सूचकांक, लेकिन यहाँ क्या है, चल माध्य द्वारा ऋतुनिष्ठ विचरण। ये कैसे निकलता है, जैसे ये मान लो एक वर्ष की चारों ऋतुओं, चार वर्षों में कितनी चार चार ऋतु आ रही हैं, ग्रीष्म, मानसून, शरद और शीत, उससे संबंधित ओरिजिनल आंकड़े दिए गए हैं। तो इसमें छः और कॉलम बनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, क्योंकि आपके क्वेश्चन में क्या है कि अल्प अनियमित उच्चावचन भी ज्ञात करने हैं, अल्पकालिक और अनियमित। तो मैंने आपको पहले भी बताया था अल्पकालिक में क्या था, सीजनल, साइक्लिक और क्या था, अनियमित उच्चावचन। तो इसमें पूछा गया है अनियमित उच्चावचन भी ज्ञात करने हैं। और जो है इसमें और क्वेश्चन क्या है, निम्न आंकड़ों से ऋतुकालिक विचरण तथा अनियमित उच्चावचन निकालिए। कहने का मतलब इसमें ओ निकलाएगा, ओ मूल समक दिए गए हैं। पहले ऋतुकालिक विचरण निकालेंगे हम, जो टी निकलेंगे, टी वैल्यू, टी ओ में से टी घटा देंगे तो वो अल्पकालीन उच्चावचन आ जाएंगे। फिर ऋतुकालिक विचरण निकालना है, यानी एस निकालना है, वो क्या है, माध्य द्वारा ऋतुनिष्ठ विचरण। माध्य द्वारा ऋतुनिष्ठ विचरण की गणना कैसे किए थे वो इसमें दिया जाएगा। इसके आगे क्या है, अनियमित उच्चावचन। तो ये क्वेश्चन भी मैं आपको भेज रही हूँ, आपकी बुक में ये पाँच वर्ष दिए गए हैं, लेकिन मैं चार वर्ष लेकर एग्जाम्पल ले रही हूँ, आपने पाँच वर्षों वाला भी कर लेना है। तो इसको कैसे किया जाएगा, इसका पहले हम योग करते हैं। इन चारों का योग किया, तीस, इक्यासी, बासठ, एक सौ उन्नीस, इनका योग आ गया दो सौ बानवे। तो ये दो ऊपर दो नीचे, तो इसे लाइन पे लिखा जाएगा दो सौ बानवे, ठीक है। फिर एक को छोड़ दिया, अगलो चार का जोड़ किया, तो इनका जोड़ इक्यासी, बासठ, एक सौ उन्नीस, तैतीस, ये आ गया आपका दो सौ पचानवे। फिर इसको छोड़ दिया इक्यासी को, एक दो तीन चार, इनका योग किया तो ये आ गया तीन सौ अठारह। फिर इन तीन को छोड़, अगले को छोड़ दिया, अगले एक दो तीन चार, इसका जोड़ किया, तो इस प्रकार हम ये निकाल लेंगे, कितना आ गया तीन सौ बयालीस। फिर एक को छोड़ दिया, नेक्स्ट चार का योग किया तो वो आ गया तीन सौ चौरानवे, तीन सौ चौरानवे, फिर चार सौ तीन, फिर चार सौ बावन, फिर चार सौ पैंसठ, फिर पाँच सौ पंद्रह, फिर पाँच सौ उनतीस, पाँच सौ अड़तालीस, फिर उसके पाँच सौ अठहत्तर, उसका पाँच सौ बानवे, फिर छः सौ तीन। इनका अगर हम जोड़ करेंगे आठ और नौ सतारह, सतारह और पाँच बाईस, ये आ गया पाँच सौ बानवे इनका, तो ये आ गया, नीचे वाला ये छुट जाएगा। अब आपने क्या करना है कि केंद्रित योग इन दो, क्योंकि ये चार वर्षों का था, ये लाइन पे लिखा गया है। अब ये चार का ये है, चार का ये आठ का करेंगे तो दो ऊपर छोड़ के दो नीचे लिख के इन, इन दोनों का जोड़ यहाँ पे लिखेंगे, तो इनका योग कितना आ गया पाँच सौ सतासी। इन दो का जोड़, फिर इन एक का छोड़ दिया, अगले दो का जोड़ इनके सेंटर में, तो ये बिल्कुल इनके सामने आ जाएगा, शरद ऋतु के सामने आ जाएगा, ये शीत ऋतु के सामने आ जाएगा। पाँच सौ सतासी, छः सौ तेरह, फिर इसको इन दोनों का जोड़, इन दोनों का जोड़, अब इन दोनों का जोड़, तीन सौ अठारह और तीन सौ बयालीस कितने हो गए, छः सौ साठ, सात सौ छत्तीस, सात सौ सतानवे, आठ सौ पचपन, नौ सौ सतारह, नौ सौ अस्सी, फिर इन दोनों का जोड़ पाँच सौ पंद्रह और पाँच सौ एक हज़ार चौतालीस, इन दोनों का जोड़ एक हज़ार सतहत्तर, एक हज़ार छब्बीस, एक हज़ार सत्तर, इन दोनों का जोड़। क्योंकि ये चार चार का जोड़ था, इन दोनों का जोड़ कर ये आठ का हो गया, तो त्रैमासिक चल माध्य, इनको किससे चल माध्य, केंद्रित योग का माध्य, इसको आठ से डिवाइड करना है। तो पाँच सौ सतासी को अगर आठ से हम डिवाइड करते हैं तो ये आ गया सेवेंटी थ्री, अट्ठो सौ छपंजा बच गए तीन, अट्ठो आठ दिया चौबीस, फिर इसको आठ अठ छः अड़तालीस, अट्ठो सत छपंजा, पाँच तिरपन, अट्ठो सत सतहत्तर, फिर इसके बाद आ गया तिरासी, एट्टी थ्री, फिर नाइन्टी टू, फिर हंड्रेड। ये देखो, आठ एक नहीं जा रहा था तो इसको आठ सौ था, तीन ही कम था, आठ सौ को आठ से करेंगे, जैसे ये आ गया, आठ नौ बहत्तर, ठीक है, बचे सात सतहत्तर, आठ नौ बहत्तर, फिर नौ आता है तो ये नाइन पॉइंट नाइन है तो इसको हम राउंड फिगर में लिख लेंगे, हंड्रेड कर देंगे। फिर इसको डिवाइड किया एक सौ सात, फिर आगे आ गया एक सौ पंद्रह, आठ एकम आठ ग्यारह, आठ एकम आठ तीन सैंतीस आ गया, आठ पाँच चालीस, तो वो जा आठ चौका बत्तीस होता तो पाँच बचते, तो ये चार की जगह पाँच कर दिया, राउंड फिगर में कर दिया हमने। फिर एक सौ तेईस, एक सौ इकतीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ इकतालीस और एक सौ छियालीस, ठीक है। अब आपने क्या करना है, ये अल्पकालीन उच्चावचन, ये त्रैमासिक चलन मध्य ये टी निकले ट्रेंड वैल्यू, अब ओ में से टी घटाना है, 62 में से 73 गए माइनस ग्यारह, फिर एक सौ उन्नीस माइनस सेवेंटी सेवन ये आ गया आपका प्लस का 42, फिर तैतीस माइनस तिरासी कितना आ गया माइनस पचास, चिन्हों का ध्यान रखना है आपने। एक सौ चार माइनस बानवे ये आ गया बारह, एटी सिक्स माइनस हंड्रेड ये आ गया माइनस चौदह, एक सौ इकहत्तर माइनस एक सौ सात प्लस के चौंसठ, फिर बयालीस माइनस एक सौ पंद्रह माइनस सेवेंटी थ्री, फिर एक सौ तिरपन माइनस एक सौ तेईस प्लस के तीस, फिर ninety nine minus one thirty one minus thirty two, दो सौ इक्कीस माइनस एक सौ पैंतीस eighty six, fifty six minus one forty one minus eighty five, एक सौ बहत्तर माइनस एक सौ छियालीस ये आ गया आपका प्लस छब्बीस, छब्बीस में से छिहत्तर कितना आ गया छब्बीस, एक छब्बीस आ गया। अब क्या है ऋतुकालिक विचरण, तो माध्य द्वारा ऋतुकालिक विचरण कैसे निकाला जाएगा, इसके लिए अलग से टेबल बनेगी। जैसे ये चीज़ें दिए, अल्पकालीन उच्चावचन दिए गए हैं, इनको आपने यहाँ लिख लेना है। जैसे ये शरद के सामने है माइनस ग्यारह, तो पहले वर्ष का शरद ऋतु है तो इसको लिखेंगे हम यहाँ पे माइनस ग्यारह। फिर इसके बाद शीत ऋतु के आगे फोर्टी टू पहले वर्ष की, ये टेबल ध्यान से बनाना। फिर है दूसरे वर्ष की ग्रीष्म ऋतु में माइनस पचास, माइनस पचास।
फिर क्या है, मानसून में बारह, फिर माइनस चौदह, फिर चौंसठ, फिर माइनस तिहत्तर, फिर तीस, माइनस बत्तीस, प्लस के छियासी, एट्टी सिक्स, फिर है माइनस एट्टी फाइव, फिर ट्वेंटी सिक्स। तो ये कितने थे? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, और इनको छोड़ दो खाली। अब इनका टोटल करना है। ये माइनस के कितने आ गए? पाँच आठ, आठ और सर पंद्रह और बीस, माइनस के दो सौ आठ। फिर क्या है, छः और दो आठ, तीन दो पाँच और एक छः, ये कितने आ गए? पाँच और दो सात, तीन चार पाँच, माइनस के फिफ्टी सेवन। ये कितने आ गए? छः छः दूनी बारह का लगा दो हसरे एक, चौदह पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस। अब इनको कितनों का जोड़ा ये? एक दो तीन, तो इसको तीन से डिवाइड कर दो, वो माध्य निकल आएगा। तीन से करेंगे माइनस तीन छिके अठारह, बच गए दो अट्ठाईस, तीन नौ सताई, ठीक है। फिर एक, तो अब इन तीनों का जोड़ किया सिक्सटी एट, इसको तीन से डिवाइड करेंगे क्योंकि ये तीन का जोड़ है, तो ये आ गया ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन। इन तीनों का जोड़ minus fifty seven, minus fifty seven को तीन से डिवाइड किया उन्नीस, इन तीनों का जोड़ वन नाइन्टी टू, इसको डिवाइड किया तो ये आ गया सिक्सटी फोर। तो अब क्या करेंगे, अब आपने देखना है ये माध्य, ये माध्य क्या है, माइनस उन्नीस। ये किस ऋतु का, पहली दो ऋतुएं, पहले वर्ष की पहली दो ऋतुएं खाली हैं। फिर ये पहले वर्ष की तीसरी शरद ऋतु का माध्य कितना, माइनस उन्नीस, तो आपने यहाँ लिखना माइनस उन्नीस। फिर क्या है, शीत ऋतु का सिक्सटी फोर, ठीक है। फिर दूसरे वर्ष की ग्रीष्म ऋतु माइनस सिक्सटी नाइन, फिर बाईस पॉइंट सात, क्योंकि ये दूसरे वर्ष की मानसून के आगे लिखेंगे। इसके बाद माइनस उन्नीस, फिर ये सिक्सटी नाइन आ गया, फिर माइनस उन्नीस, चौंसठ, माइनस सिक्सटी नाइन, बाईस पॉइंट सात, माइनस उन्नीस, ये शरद ऋतु है, शरद ऋतु है, माइनस उन्नीस, फिर क्या है? सिक्सटी फोर, फिर minus sixty nine, twenty two point seven, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि जैसे हमने ये निकाला था, ये देखो ओ Is equal to T plus S plus I, मूल समक origin T trend value S seasonal I irregular. अगर इसको इधर ले आए ओ माइनस टी तो एस और घटा दें तो आई, तो ओ माइनस टी घटा के जो एस निकालना है उसका माध्य है, ये माध्य द्वारा ऋतुनिष्ठ विचरण है, तो माध्य ऋतुनिष्ठ विचरणों की गणना हमने ऐसे कर ली। अब इसमें से ओ टी माइनस एस जो आया है हमारा ये, उस उसमें ओ टी में से एस घटा दे तो आई आ जाएगा। तो पहले दो ये खाली आ गए, माइनस ग्यारह में से माइनस माइनस उन्नीस, माइनस माइनस प्लस हो गया तो ये प्लस के आठ आ गए। फिर forty two minus sixty four, forty two कितना आ गया बाईस, माइनस के बाईस। फिर क्या है माइनस माइनस प्लस हो गया, सिक्सटी नाइन में से पचास घटाएंगे तो उन्नीस। फिर बाईस पॉइंट बारह माइनस बाईस पॉइंट सात तो कितना आ गया सात बारह, किस में से घटाने हैं माइनस बाईस पॉइंट सात, तो इसमें से अगर हम बारह घटाते हैं तो कितना आ गया सात पॉइंट जीरो, कितना आ गया माइनस के दस पॉइंट सात। फिर माइनस प्लस हो गया, ये माइनस चौदह है पाँच, ये आ गया ज़ीरो, ये कितना आ गया प्लस के हो गए, ये माइनस का है चार, माइनस चार, इसमें से ये घटाओगे बाईस पॉइंट सात तो ये कितना आ गया सात पॉइंट तीन माइनस के। फिर माइनस बत्तीस प्लस के उन्नीस, बत्तीस माइनस उन्नीस, बारह में से नौ गए तीन, दो में से एक, दो में से एक गया एक, माइनस तेरह। फिर ये क्या गया दो दो, फिर ये प्लस माइनस पचासी प्लस के सिक्सटी नाइन, पंद्रह में से नौ गए कितना बचा छः सात माइनस सोलह। फिर छब्बीस माइनस बाईस पॉइंट सात तो कितना आ गया दस में से सात गए तीन, चार में से दो गए, पाँच में से दो गए तीन, माइनस सॉरी प्लस के प्लस तीन पॉइंट तीन। तो स्टूडेंट इस प्रकार हमने ये टेबल बना के चल माध्य द्वारा ऋतुनिष्ठ विचरांक, पहले हमने की थी जो ऋतुनिष्ठ विचरण की मापन की विधियां थी वो थी चल माध्य सॉरी ऋतुनिष्ठ विचरण सूचकांक, और ये क्या है चल माध्य द्वारा ऋतुनिष्ठ विचरण, इसमें सूचकांक शब्द नहीं लगा हुआ, उसमें क्या था ऋतुनिष्ठ विचरण सूचकांक शब्द था, इसमें है चल माध्य। चल माध्य यानी आगे की आगे जोड़ करते जाते हैं, एक को छोड़ते जाते हैं अगले को जोड़ते जाते हैं, एक को छोड़ के अगले को जोड़ते जाते हैं। तो ये क्या थी चार ऋतुएं थी, चार चार, तो हमने चार चार का जोड़ करके दो ऊपर दो नीचे इसके बीच में लिखा। अब इनके किसी न किसी ऋतु के सामने करना था तो इन दो, ये चार का जोड़ है, ये नेक्स्ट चार का जोड़ है, इनको जोड़कर इनके बीच में लिख दिया तो ये शरद ऋतु के सामने आ गया। अब यहाँ पे टी निकालने के लिए जो केंद्रित योग है उसको आठ से डिवाइड करेंगे, क्योंकि ये जो योग है आठ संख्याओं का है, ये चार संख्याओं का, ये चार संख्या, तो आठ से डिवाइड किया सेवेंटी थ्री। फिर O minus T, O कितना sixty two minus seventy three minus ग्यारह। अब ऋतुकालिक विचरण निकालने के लिए ये अलग से तालिका बनी है, इसमें इस तरह ऋतुएं लिख ली, इस तरह वर्ष लिख लिए। तो ये देखो माइनस ग्यारह, माइनस ग्यारह किसके सामने है, शरद ऋतु पहले वर्ष की, तो यहाँ पे लिख लिया माइनस ग्यारह, फिर बयालीस, फिर माइनस पचास, तो इनको जोड़ के ये तीन का योग है तो तीन से डिवाइड करके माध्य निकाल लिया। अब आपने देखना है कि ये माइनस सिक्सटी नाइन किसके, ग्रीष्म, ग्रीष्म ऋतु पहले की तो खाली है, ग्रीष्म ऋतु के सामने आपने लिख दिया, देखो ग्रीष्म ऋतु खाली है मानसून, पहले वर्ष की शरद ऋतु के सामने लिखना माइनस उन्नीस, माइनस उन्नीस, फिर सिक्सटी फोर, फिर सिक्सटी नाइन, फिर ट्वेंटी सेवन, फिर माइनस उन्नीस, sixty four, sixty nine, twenty seven point seven, minus उन्नीस, sixty four, minus sixty nine, twenty seven point, twenty two point seven. फिर इसमें से जो हमने ये अल्पकालीन उच्चावचन निकालने हैं उनमें से एस और घटा दो, माइनस ग्यारह में से माइनस माइनस उन्नीस किया, माइनस माइनस प्लस होगा तो ये प्लस के आठ आ गए। इस प्रकार हमने अनियमित उच्चावचन जो है निकाल लिए। तो इसके जो चल माध्य दर ऋतुनिष्ठ विचरण है वो हमने कर ली है। अब हम तीसरी विधि करेंगे जो सीजनल वेरिएशंस निकालने की जो तीसरी विधि है श्रृंखला मूल्यानुपात विधि। Thanks students.